Hi viewers, welcome back to Accounting Pro. जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे चैनल के ऊपर quickbooks की ट्रेनिंग का सिलसिला जारी है और इस सिलसिले में हमारा दूसरा टॉपिक है Introduction to QuickBooks. पिछले टॉपिक के अंदर हमने इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटराइज्ड accounting के बारे में पढ़ा था कि कंप्यूटराइज्ड accounting किस तरह मैनुअल accounting से ज़्यादा बेहतर है और हमें कंप्यूटराइज्ड accounting की तरफ क्यों जाना चाहिए। आज के टॉपिक में हम accountingsoftware quickbooks के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे कि quickbooks में हमारे पास कौन कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं और हम आपको इस चैनल के ऊपर किस वर्जन की ट्रेनिंग करवाने जा रहे हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, introduction to QuickBooks software. अगर आप एक छोटे या दरमियाने दर्जे के कारोबार के मालिक हैं और इस वक्त आप microsoft excel या फिर कोई और तरीक़ाकार इस्तेमाल कर रहे हैं अपने ऑफिस की बुक कीपिंग के लिए, accounting के लिए, और मूव करना चाहते हैं किसी accountingsoftware की तरफ, तो फिर आपके लिए quickbooks एक बेहतरीन सोल्यूशन है, क्योंकि quickbooks एक इंतहाई आसान accountingsoftware है जिसको बुनियादी सी ट्रेनिंग के साथ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर के बारे में अगर हम बात करें तो ये सॉफ्टवेयर जो accountingsoftware है इसे इंट्यूट कंपनी ने तैयार किया है। यू एस बेस्ड ये कंपनी है और यही इसकी मार्केटिंग भी करती है। सॉफ्टवेयर इसलिए दुनिया में काफ़ी ज़्यादा मशहूर है क्योंकि ये स्पेशली स्मॉल और मीडियम साइज बिजनेसेस के लिए डिज़ाइन किया गया है और QuickBooks accounting software Intuit company ने तैयार किया है और यही इसकी दुनिया में मार्केटिंग भी करती है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर इसके ऑथराइज्ड रीसेलर्स मौजूद हैं जो quickbooks के सॉफ्टवेयर रीसेल करते हैं, इनको इम्प्लीमेंट करते हैं। पाकिस्तान में quickbooks के ऑथराइज्ड रीसेलर्स फाइनेंटिक्स कंसल्टिंग है। फाइनेंटिक्स कंसल्टिंग का वेब एड्रेस मैंने नीचे स्क्रीन के ऊपर मेंशन कर दिया है। quickbooks से रिलेटेड किसी भी किस्म की आपको क्यूरी हो तो आप इनसे राब्ता कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर आप इनसे खरीद सकते हैं। quickbooks के वर्जन की हम अगर बात करें तो quickbooks इस वक्त दो डिफरेंट तरह के वर्जन में अवेलेबल है, quickbooks desktop और दूसरा क्लाउड बेस्ड वर्जन जो इनका है, वेब बेस्ड वर्जन, उनको quickbooks Online कहा जाता है। quickbooks desktop वर्जन की अगर हम बात करें तो quickbooks desktop में तीन डिफरेंट तरह के वर्जन अवेलेबल हैं, QuickBooks desktop pro, QuickBooks desktop premier और quickbooks desktop इंटरप्राइज। इसी तरह अगर हम ऑनलाइन की बात करें तो ऑनलाइन में भी तीन डिफरेंट तरह के वर्जन अवेलेबल हैं, QuickBooks simple start, QuickBooks online essentials और quickbooks ऑनलाइन प्लस। जैसा कि आपको मालूम है कि हम इस चैनल के ऊपर अभी जो हम ट्रेनिंग कर रहे हैं वो हम ट्रेनिंग कर रहे हैं quickbooks desktop की, तो हमारा जो भी फोकस होगा वो quickbooks की डेस्कटॉप प्रोडक्ट्स की तरफ होगा। quickbooks ऑनलाइन प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेल में हम आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, जिस वक्त हम quickbooks ऑनलाइन की ट्रेनिंग इस चैनल के ऊपर हासिल करेंगे। तो quickbooks desktop अगर हम प्रोडक्ट्स की बात करें तो quickbooks desktop प्रोडक्ट्स में जैसा कि आपको अभी मैंने बताया कि तीन डिफरेंट वर्जन हैं, QuickBooks desktop pro, QuickBooks desktop premier और QuickBooks desktop enterprise. QuickBooks desktop pro QuickBooks का बेसिक वर्जन है जो कि उन लोगों के लिए मौजूद है जो अभी quickbooks accounting software की तरफ मूव कर रहे हैं और जिनका फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का अभी इतना ज़्यादा लोड नहीं है। QuickBooks desktop pro maximum तीन मल्टीपल यूजर्स को सपोर्ट करता है, यानी कि एक वक्त में तीन मैक्सिमम यूजर्स QuickBooks यूज कर सकते हैं अगर एक प्रेमिसेस के ऊपर इसको इंस्टॉल किया जाए। अगर हम बात करें QuickBooks desktop प्रीमियर की, तो ये QuickBooks का कदरे एडवांस्ड वर्जन है प्रीमियर के मुकाबले में। ये मैक्सिमम फाइव यूजर्स तक को सपोर्ट करता है, यानी कि एक वक्त में पांच मल्टीपल यूजर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। डिफरेंट इंडस्ट्री स्पेसिफिक वर्जन इसमें अवेलेबल हैं, आप इनको यूज कर सकते हैं। प्राइसिंग इसकी QuickBooks Pro से थोड़ी सी ज्यादा है और सबसे जो एडवांस्ड वर्जन है QuickBooks एंटरप्राइज, वो वर्जन है QuickBooks का सबसे एडवांस वर्जन, सबसे एडवांस फीचर्स के साथ ये अवेलेबल है। इस वर्जन के अंदर QuickBooks desktop Pro और QuickBooks desktop प्रीमियर दोनों के फीचर्स के साथ साथ इसके अपने एडवांस्ड फीचर्स इसमें अवेलेबल हैं। QuickBooks desktop Pro तीन यूजर तक को सपोर्ट करता है, प्रीमियर वो पांच यूजर्स तक को सपोर्ट करता है, जबकि QuickBooks desktop एंटरप्राइज तीस यूजर्स तक का सपोर्ट करता है। तीनों की प्राइसिंग की अगर हम बात करें, QuickBooks desktop Pro का सिंगल लाइसेंस तीन सौ डॉलर से शुरू होता है, प्रीमियर का सिंगल लाइसेंस पाँच सौ डॉलर से शुरू होता है और एंटरप्राइज का सिंगल लाइसेंस तकरीबन साढ़े ग्यारह सौ डॉलर पर ईयर से स्टार्ट होता है, यानी कि एंटरप्राइज जो है वो सब्सक्रिप्शन बेस्ड सॉफ्टवेयर है। अगर आपने इन तीनों सॉफ्टवेयर के बारे में मजीद डिटेल में कंपैरिजन करना है, डिटेल कंपैरिजन देखना है कि किस सॉफ्टवेयर के कौन से फीचर्स हैं और तीनों का आपस में कंपैरिजन क्या है, तो फिर स्क्रीन पर दी हुई वेबसाइट आपके सामने आ रही होगी W W W dot Finantax dot net forward slash QuickBooks dash desktop. ये वेबसाइट एड्रेस मैंने वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दिया, आप जस्ट विजिट कीजिए और डिटेल में अगर आप इन सॉफ्टवेयर के फीचर्स को देखना चाहते हैं तो वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हैं। और अगर आपने सॉफ्टवेयर खरीदना है तो फाइनेंटेक्स कंसल्टिंग पे जाके आप सॉफ्टवेयर को ऑर्डर कर सकते हैं। और अगर आपने accountingpro चैनल के रेफर से आपने सॉफ्टवेयर ऑर्डर किया है तो आपको स्पेशल डिस्काउंट फाइनेंटेक्स कंसल्टिंग की तरफ से भी मिलेगा। अगर आप सॉफ्टवेयर को ऑर्डर कर रहे हैं तो accountingpro चैनल को मेंशन करना ना भूलिएगा ताकि आप सॉफ्टवेयर के ऊपर डिस्काउंट हासिल कर सकें। बात करते हैं हमारी ट्रेनिंग के ऊपर कि इस चैनल के ऊपर हम किस वर्जन की आपको ट्रेनिंग करवाने जा रहे हैं। तो जैसा कि आपको बताया हमने कि तीन डिफरेंट वर्जन्स QuickBook के अवेलेबल हैं, QuickBooks desktop pro, QuickBooks desktop premiere और QuickBooks desktop enterprise. तो हमने आपको ये भी बताया कि जो QuickBooks desktop एंटरप्राइज है वो उसमें QuickBooks desktop Pro और प्रीमियर दोनों के फीचर्स अवेलेबल हैं, यानी कि अगर आपने QuickBooks desktop एंटरप्राइज की ट्रेनिंग कर ली तो ऑटोमेटिकली आपकी QuickBooks desktop Pro और डेस्कटॉप प्रीमियर की ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो इसलिए हम आपको अपने चैनल के ऊपर जो ट्रेनिंग करवाने जा रहे हैं वो आपको ट्रेनिंग करवाने जा रहे हैं हम QuickBooks desktop एंटरप्राइज की, क्योंकि QuickBooks desktop एंटरप्राइज सबसे एडवांस्ड वर्जन है QuickBooks का और इसमें QuickBooks Pro और QuickBooks प्रीमियर के वो तमाम फीचर्स अवेलेबल हैं जो अगर आप QuickBooks Pro अलहदा से पढ़ लें या QuickBooks प्रीमियर अलहदा से पढ़ लें, अगर आपने QuickBooks desktop एंटरप्राइज पढ़ लिया तो फिर आपको प्रो और प्रीमियर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपने एंटरप्राइज की सर्टिफिकेशन कर ली तो प्रो को इंप्लीमेंट करना या प्रीमियर को इंप्लीमेंट करना आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी, आपको QuickBooks के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन हासिल हो गई होगी। तो इसके बाद जो हमारा अगला टॉपिक होगा वो हमारा होगा कि हमने quickbooks को किस तरह डाउनलोड करना है, quickbooks को किस तरह इंस्टॉल करना है। यानी कि हमारा अगला टॉपिक होगा how to download QuickBooks desktop enterprise. Video को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कर लीजिए अपना हल्का अहबाब में। जहाँ रहें खुश रहें, मुस्कुराते रहें।